Hello dear viewers, last video में हमने start किया था integers, जिसमें मैंने discuss किया था कि what are integers, So, integers are the large collection of numbers which include whole numbers and negative numbers, okay? और हमने ये बहे डिस्सकिया था, अगर किसी number में हम positive integer add करते हैं, तो number line किस direction में move होती है, या फिर subtract करते हैं, तो number line किस direction में move करती है, So, today we are going to discuss about additive inverse, okay? Additive inverse So, what are additive inverse? Additive inverse for any number is, अगर कोई ऐसा number जिसको add करने पे हमारी value 0 आती है, तो वो उसका additive inverse होता है, जैसे कि अगर एक कोई integer या कोई number है, तो इसका additive inverse होगा, वो minus A होगा, क्यों? क्योंकि जब हम A में minus A add करेंगे, तो value 0 आती है, प्लस माइनस माइनस तो A minus A is equal to 0, So, ऐसे ही integers में होगा है, जैसे कि अगर minus 1 है, तो इसका जो additive inverse होगा, वो plus 1 होगा, क्यों? क्योंकि जब हम minus 1 में, प्लस 1 को add करेंगे, तो हमारी value 0 आती है, अगर यहां पर A होगा, तो इसका जो additive inverse होगा, वो minus A होगा, तो जब भी हम 8 को, minus 1 के साथ add करतें, तो हमारी value 0 आती है, ऐसे ही सभी numbers के additive inverse लिकाले जा सकते हैं, Means, अगर positive A है, तो उसका additive inverse negative A होगा, अगर, number negative A है, तो उसका additive inverse positive A होगा, ओके? Okay, so like this you can find out the additive inverse, Now, अब हम discuss करेंगे कि हम without help of number line कैसे integers को add कर सकते हैं और subtract कर सकते हैं, So, addition and subtraction of integers, Okay, so for example, हम यह लेखें, Minus minus 4 रख लेखें, तो इससे पहले, इसको solve कहने से पहले आपको यह याद रखने पड़ेगा, कि minus और minus, जब ही होता है, तो जो numbers होता है, वो add होता है, यानि minus और minus plus होता है, जब plus और minus होता है, यहाँ पर plus होता है, और फिर यहाँ पर minus होता है, तो वो minus होता है, यानि number subtract होता है, अगर यहाँ पर पहले plus है, minus है, तो plus है, तो भी minus होता है, और अगर plus और plus है, तो number plus ही होता है, तो अब हम इससे solve करेंगे वसके मैंने आपको बताया minus और minus plus हो जाता है तो 4 plus 4 minus minus plus कर दिया तो यह numbers add जाएंगे तो that will be 8 ओके, now अगर यहां पर 5 minus 4 होता तो यह तो बहुत simple है बना जाता Curves यह भी integers है, okay अगर यहां पर minus 4 है और यहां पर plus है और यहां पर 5 है तो यहां पर थोड़ी problem हो जाते है तो हम minus और plus minus होता है तो आप यह करोगे 5 में से 4 को minus करोगे that will be 1 आप लिखोगे 1 और यहां पर यहां पर यहां पर सबसे आगे तो minus है फिर plus है तो जो sign होता है न वह हम सब जो बड़ी desert होती है उसका लिखे है तो 5 के आगे plus है तो हमारी जो sign होगा answer से पहले अब value से पहले हो plus होगा एक और example लिखे है अगर यहां पर 9 है और यहां पर minus 4 है और यहां पर plus minus 5 ओके तो how can we solve it तो सबसे पहले हम इसे solve करें 9 minus 4 और plus minus 5 ऐसे दो होता है तो यह हो जाएगा 5 plus minus और मैंने आपको बता है कि plus minus minus होता है तो यहां पर जो sign हो जाएगा 5 minus 5 और भी 0 ओके और examples करें के हम number 5 तो अगर minus 18 minus 15 है तो हम कैसे करें तो मैंने आपको बता है कि minus और minus plus होते है चिक्के तो यानिक इसका मतलब है कि यह दोनों add हो होगे तो 18 plus 15 करेंगे तो प्लस करेंगे तो कि minus minus plus होता है तो यहां पर अब पर अब sign की बात आते है तो अगर दोनों minus के sign होते हैं पहले भी और बार भी तो sign minus करेंगे या फिर आप बिगर नंबर को देख सकते हो बिगर नंबर के आगे sign है minus का तो आप sign minus का लगा होगे ओके ऐसे ही एक और आजाता है जैसे यहां पर minus 10 है और plus 6 है ओके So how can you solve it minus और plus minus होता है यानि value minus होगी यानि 10 में से 6 को हम माजने करेंगे that will be 4 तो यहां पर आजाएगा 4 ओके अब हमारी जो sign की problem आते है तो यहां पर जो bigger नंबर है वो minus का तो हम यहां पर minus से रजाएगे चीक है तो इस पर याद रखने वाली बात यह होती है पहले तो आपको यह याद रचना पड़ेगा कि जब भी ऐसा कोई operation होगा तो minus minus sign होगे तो plus हो जाएगे values add की जाएगे और अगर plus और minus की sign होगे तो value minus की जाएगे दूसर में से minus और plus plus के sign होगे तो भी values minus की जाएगे यानिए subtract की जाएगे और plus plus के sign तो addition तो होता ही है अब जब भी आपको इस टाइप के आते हैं problem हाती है जहाँ पर आगे minus लगा होता है या plus लगा होता है तो आप हमेशा जो bigger number होता है उससे दिखोगे कि उसके आगे कौन सा sign है अगर negative है तो आप negative लगाओगे अगर positive है तो आप positive लगाओगे ओके? I hope आप सब कोई समझा रहा होगा और आप ऐसे ही 15 तक के additive inverse find out करके रेखेगा और addition और subtraction करके देखेगा एंटिर्योस का ओके? Thank you